जारखन सरकार के स्वास्त मंत्री श्रीबन्ना गुपता ने बीते देर साम रामगर जीले में जीला उपायुक एवं पुलिस सदिक्षक्त सहित तमाम प्रसास्निक पदादी कारियों के साथ क्रोना संक्रमन को लेकर एक अहम बैठक की यह बैठक जीले के परिशदन भवन के सभा कक्ष में संपन हुआ। इस बैठक में मंत्री ने स्वास्त विभाग के पदादी कारियों को कई दिशा निर्देश दियें। पत्रकारों से बात करते हुए मंत्री श्रीबन्ना गुपता ने बताया कि एक समिक्षा किया गया है। क्योंकि माननिय मुख्य मंत्री बहुत ही कंभीर हैं और चिंतित हैं वे खुद एक-एक चीजों की समिक्षा कर रहे हैं और उसी के क्रम में हम आये थे कि स्वास्त विभाग में क्या कमिया हैं क्या खामिया हैं आपदा प्रवद्नन के द्वारा और क्या हो सकता है उन कमियो को और खामियों को दूर करने के लिए बैठक कर बातचित किया गया है और कुछ ऐसी कमी खामी जिसको दूर करने के लिए हमको माननिय मुख्यमंत्री जी से बात करनी होगी जोकि मुख्यमंत्री जी से बात करके कमी और खामियों को दूर करने का हम प्रयास करेंगे वह उन्हो प्रधान मंत्री हमारे भी हैं आपके भी हैं उनसे हम सब उमीद करते हैं क्योंकि इस गरीब राज्ये में आयुस्मान भारत जैसे महतुकांची योजना को लागू किया या सोच कर कि गरीब और पिछणा जार्खंड है तो मैं प्रधान मंत्री जी से प्रातना करूंगा कि हमारे गरीब और पिछणों के लिए कुछ आर्थिक पैकेज दें, कुछ अन्य बढ़ाएं, कुछ दवाईयां भेजें, इस विपदा की घड़ी में इस जार्खंड के उपर अपना कृपा और आसिरवाद रखें एक समिक्षा किया गया है, चुकि मान्य मुख्यमंत्री बहुत गंबीर है, बहुत चिंदित है और एक एक चीज़ की वो खुद समिक्षा कर रहे हैं, और उसी के करम में हम आये थे, स्वास दिभाग में क्या कमिया हैं, खामिया हैं, आपदा प्रबंदन के द्वारा क्या मंन्य मुख्यमंत्र जी से ब्रयास किया जाएगा इतना ही सैयोग है और कोई सैयोग नहीं है प्रदान मंत्री हमारे भी है आपके भी है तो हम तो इस गरीब राज में उन्होंने आयुश्मान भारत महतुकांक्सी योजना को जब लागू किया यह सोचके कि यह गरीब जारकंड है और पिछड़ा जारकंड है तो मैं प्रातना करूंगा आपके माध्यम से कि प्रदान मंत्री जी हमारे गरीबों के प्रती जो है कुछ जो है आर्थिक पैकेज दें कुछ जो है अन बढ़ाएं कुछ दवाईया भेज़ें और इस विपता की घड़ी में इस गरीब जारकंड के उपर अपना करपा और आसिरवाद रखें साथी बन्ना गुपता ने कहा कि वैस्विक महमारी से हमारा हिंदुस्तान भी अच्छूता नहीं उसी में हमारा जारकंड जहां कुछ दिन पहले तक एक भी पोजिटिव मामले नहीं आये थे लेकिन अचानक अभी तक 13 मामले आ गए हैं हमारा राज्य पूरे देश में एक गरीब पिछला राज्य के रूप में जाना जाता है हमारे आधरनिये मुख्यमंत्री लागत्तार या प्रयास कर रहे हैं और या उनकी सोच एडवांस टेक्नलोजी पर ही आधारित है जब पूरे देश में लॉगडाउन अभी नहीं हुआ था तब हमारे मुख्यमंत्री ने एक सप्ता का लॉगडाउन कर दिया था कि उसमें हिंदोस्तान वे उसमें अच्छूता नहीं है और उसी में हमारा जारखंड जो अविक्ति समय पहले तक एक भी पोजिटीव मामले नहीं आए थे लेकिन अचानक अभी तक तेरे मामले आ गये हैं हमारे राज पूरे देश में गरीब पिछड़ा राज के रूप में जाना जाता है हमारे आदर्डी मानिय मुख्यमंत्री ने लगतार यह प्रयास किया है और मैं कहूं कि उनकी सोस्ट एडवांस टेक्नोलोजी पर भी आधारी थे क्योंकि जब पूरे देश में लोगडाउन नहीं हुआ था तो हमारे मानिय मुख्यमंत्री ने एक सप्ता का लोगडाउन कर दिया था न्यूजलेंस चैनल को यूट्यूब में सब्सक्राइब करें और खबरे सबसे पहले देखने के लिए बेल बटन जरूर दबाएं न्यूजलेंस में खबर की सूचना देने के लिए संपर्क करें और वीडियो वाट्स अप करें हमारा संपर्क नंबर है